संतोष राजपुरोहित आज वापिस ब्रह्मा जी और गायत्री मंदिर के अंदर वापिस पहुंच चुकी है। आपको बताना चाहेंगे कि 26 जनवरी 2023 को हनुमानगढ़ के सुरेशिया के अंदर गायत्री माता और ब्रह्मा जी के मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा मूर्तियों की स्थापना हुई थी। इसी दौरान संतोष राजपुरोहित की तबीयत खराब होने के कारण उनको राजकीय चिकित्सालय हनुमानगढ़ टाउन के अंदर प्रशासन और पुलिस की देखरेख में भर्ती करवा दिया गया था। वहीं 26 तारीख को वे भर्ती हो चुकी थी, वहां पर उनका इलाज चल रहा था। इसी बीच आज 28 जनवरी को वे तीन बजे के लगभग हनुमानगढ़ जंक्शन, जो ब्रह्मा और गायत्री माता का मंदिर बना है, उसके अंदर वे वापिस आ चुकी हैं। उनकी सेहत का जो हवाला देकर खबर बताई गई है, उनकी सेहत के अंदर अब सुधार है और वे ठीक हो चुकी हैं। बीपी लो होने के कारण उनको राजकीय चिकित्सालय के अंदर तीन दिन तक भर्ती रखा गया और जैसे ही सेहत के अंदर सुधार हुआ है, वे वापिस हनुमानगढ़ के ब्रह्मा और गायत्री मंदिर के परिसर में वापिस आ चुकी हैं और वहीं श्रद्धालुओं के द्वारा उनका मालार्पण कर स्वागत भी किया गया है। आगे की खबर, वे क्या इस दौरान क्या घटित हुआ और मन के अंदर क्या ख्याल आए, उसके बारे में जब हम दोबारा बातचीत उनसे करेंगे तो आपको फिर कलम न्यूज़ पर दोबारा इसकी स्थिति के बारे में जानकारी देंगे। हालांकि आज उन्होंने बातचीत नहीं की है क्योंकि चिकित्सालय के दौरान उनका इलाज चल रहा था और उन्होंने कहा कि वे आराम कर रही हैं और कलम न्यूज़ के द्वारा हम दोबारा उनसे बातचीत करने का प्रयास ज़रूर करेंगे और आपको ताज़ा स्थिति के बारे में जानकारी ज़रूर देंगे। लेकिन आपको इतना ही बता रहे हैं कि संतोष राजपुरोहित राजकीय चिकित्सालय से इलाज से ठीक होने के बाद वापिस ब्रह्मा और गायत्री मंदिर हनुमानगढ़ जंक्शन के अंदर वापिस आ चुकी हैं। कलम न्यूज़ के लिए साथ आप जुड़े रहें और कलम न्यूज़ को करें सब्सक्राइब, लाइक भी करें, आगे वीडियो को शेयर भी करें। ताज़ा आपको जानकारी जल्द ही मिल सके इसके लिए बेल आइकॉन का बटन भी आप दबा ले में। कलम न्यूज़ के लिए हनुमानगढ़ जंक्शन से गुरुदेव सिंह सैनी की खास रिपोर्ट।